हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार दोस्तों, मैं गोपाल आपका हार्दिक स्वागत करता हूं ONO Study के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, थोड़ा सा दो दिन क्लास डिले हो गई थी, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम थी और इस वजह से थोड़ा दो दिन के लिए क्लास डिले हुई थी। दो दिन तो नहीं, एक ही दिन, परसों के दिन तो एक क्लास आई होगी आप लोगों के पास में। चलिए, अभी हमारा काउंटिंग ऑफ फिगर कंप्लीट हो गया, मिसिंग नंबर कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद में हम लोग डाइस की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिए, डाइस को पहले हम अच्छे से समझेंगे कि एक्चुअल डाइस में होता क्या है, डाइस की परतों के बारे में समझेंगे, एग्जाम में किस तरह का पैटर्न आता है उसके बारे में समझेंगे, और प्लस में आज के टाइम में एग्जाम में नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आते हैं डाइस से, वो चीज़ भी समझेंगे हम लोग। ठीक है, चलिए, तो हम लोग आज आप लोगों के लिए पासा का जो जो भी बेसिक से लेकर और एडवांस तक पहले हम इस चीज़ को समझाएंगे, then after that आप लोगों को प्रैक्टिस कराएंगे कि एक्चुअल में पाई पासे को समझने में बहुत बच्चों को दिक्कत आती है कि सर पता ही नहीं चलता कौन सी साइड किधर जा रही है, कौन सी फलक किधर जा रही है, कौन सी डायरेक्शन किधर है। तो उस चीज़ के अकॉर्डिंग मैं थोड़ा सा देखूंगा, बेसिक से चीज़ों को समझाऊंगा और हाई लेवल तक लेके जाऊंगा, और प्लस में उस चीज़ का भी ध्यान रखूंगा कि आप लोगों को एग्जाम्पल दे दे के चीज़ों को समझाया जाए, ना कि सिर्फ डाइस का एग्जाम्पल। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लिए। देखिए, पासा, पासा क्या होता है? पासा एक आप लोगों ने सांप सीढ़ी खोला होगा, लूडो खेला होगा, उसमें एक डब्बा टाइप होता है। अपने महाभारत में देखा होगा तो पांडव और कौरव बहुत पाइस खेल पासा खेलते थे, वो दो, दो तीन चार साथ में रखते थे। लेकिन अभी नाउडेज उसको मॉडिफाई करके एक ही पासा बना दिया गया है। उसी में छः परतें होती हैं, छः परतों में से जब आप एक बार में एक को डालोगे तो एक ही परत आएगी, उसको टॉप बॉटम बोलेंगे, और उसके नीचे जो जाएगी उसको बॉटम बोलेंगे, वो नीचे जाएगी। ठीक है, तो आइए समझते हैं पासे को, क्या बोलता है पासा, क्या कहता है पासा। ठीक है जी, चलिए सर, अब उसके बाद में एक बार आप उसका प्रारूप देख लीजिए पासे का, ये ये वाला प्रारूप, ये वाला है जो पासा है आप लोगों के लिए। ठीक है जी, टेंशन ना लो, क्वेश्चन नहीं करा रहा, पहले समझाऊंगा अच्छे से चीज़ों को। मैं पासा दिखा रहा हूँ आप लोगों के लिए, ये एक पासा है। अभी मैं आप लोगों को अच्छे से चीज़ों को समझाऊंगा, फिर उसके बाद में आप लोग क्वेश्चन लगाइएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं क्या बोलता है हमारा पासा। यस, सबसे पहले हम चलते हैं, एक पासा बना लेते हैं। देखिए, पासे कितने प्रकार के होते हैं? पासे सर तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, तीन प्रकार के पासे होते हैं। पहला, सबसे पहला होता है सर मानक पासा, ठीक है, दूसरा सिंपल साधारण पासा, और तीसरा खुला पासा, जिसे आप लोग ओपन डाइस बोलते हैं। और आज के समय में अगर मेरी माने आप लोग, मैं अपनी राय रख सकता हूँ, बाकी मेरे को और पता नहीं ज़्यादा चीज़ों का, लेकिन मैं अपनी राय रखता हूँ तो ज़्यादातर क्वेश्चन ओपन डाइस से आते हैं। तो आज मैंने सबसे पहला वीडियो ओपन डाइस के ऊपर रखा है, जिससे क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। ठीक है, सी सेट में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो ढाई नंबर का होता है। सीजीएल में इसमें से क्वेश्चन आते हैं, रेलवे में इससे क्वेश्चन आते हैं, एसएससी जीडी में इससे क्वेश्चन आते हैं, यूपी पुलिस में उससे क्वेश्चन आते हैं। ठीक है ना, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आते, लेकिन टाइम ड्यूरेशन भी ज़्यादा नहीं लगता, ऐसे चुटकियाँ बजाते हुए क्वेश्चन हो जाता है। बस आप लोगों को उस चीज़ को बेसिक लेवल से लेकर और एडवांस लेवल तक थोड़ा सा हाई लेवल में समझना होगा।
टाइम ज़्यादा नहीं लगता, पासे का क्वेश्चन दो मिनट, दो सेकंड से दस सेकंड के बीच में सॉल्व हो जाएगा। बस आप लोगों को उस चीज़ को समझना है कि किस प्रकार से आपको बेसिक से लेके एडवांस तक सीखना है, चीज़ों को क्लियर करना है, कहीं कहीं गोल गोल नहीं घूमना। देखिए अब मैं एक पासा बनाता हूँ आप लोगों के लिए, तो उसके प्रारूप में आप लोगों के लिए समझाता हूँ कि क्या चीज़ है। देखिएगा, एक मैंने पासे का डेमो बना दिया, ठीक है ना। एग्जैक्ट पासा तो और ही थोड़ा डिफरेंट टाइप का रहता है। अब मैंने इसकी साइड रख दी, ठीक है जी, वन टू थ्री। क्या पासा ऐसा ही होता है, सिर्फ तीन ही साइड दिखती हैं आप लोगों को? अगर आप लोग, मैं खेलता हूँ सांप सीढ़ी, आप लोग खेलते हैं, कोई भी पासा खेलते हैं, तो क्या होता है, मैंने जैसे करके पासे को ऐसे करके उड़ेल के और ऐसे डबिया होती है उसके साथ में डबिया को ऐसे करके ऐसे छोड़ दिया तो उसके पास में ऐसे आएगा। मैं बोलूँगा कि मेरा दो आ गया, ठीक है ना, मेरी गोटी को जो गोटी होती है उसको दो आगे बढ़ा दो, ठीक है ना। तो एक्चुअली मुझे पता होता है कि दो के नीचे क्या होता है। मेरा एक आ गया तो मेरे को पता है कि जिसको पै बोलते हैं हम लोग हिंदी में, जब गेम खेलते टाइम के पै बोलते हैं, तो मेरे को पता होता है उस चीज़ के बारे में कि अगर सर मेरी पै आई है तो इसके जस्ट नीचे, जस्ट अपोजिट, यानी कि ये साइड यहाँ पे जस्ट इसके पीछे ये वाला जो पोर्शन होगा यहाँ पे छः होगा। क्या आप लोगों को पता रहता नहीं रहता? देखिए मैं समझाता हूँ कैसे। ये वाला एक मैंने दूसरा पासा बनाया आप लोगों के लिए, ठीक है। देखिए ये वाला एक दूसरा पासा बन गया आप लोगों के लिए, ये ऐसे। इसमें कुछ नहीं करना आपको और हमको, किसी नहीं करना, कुछ नहीं करना। इस पर मैंने रख दिया यहाँ पे, देखिए एक दो तीन चार, नहीं नहीं चार तो ये वाला हटाओ भाई साहब, ठीक है, एक दो तीन, एक दो तीन। क्या बिंदियाँ दिख रही हैं उसमें? ज़्यादा छोटी हो गई, एक बार दोबारा से टाइप कर देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा लेके, ताकि आपको अच्छे से समझ आए। देखिए एक दो तीन चार, ये वाली हटा देते हैं हम लोग, एक, हाँ जी, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः। काफ़ी बच्चों की शिकायत आ रही थी सर थोड़ा स्लो, सर थोड़ा स्लो, बिल्कुल स्लो, बिल्कुल बेसिक से उठाएँगे आज, ठीक है ना। कोई जल्दी नहीं है, वीडियो आधे घंटे की रहे, एक घंटे की रहे, दो घंटे की रहे, ना हमें कोई जल्दी है ना आप लोगों को कोई जल्दी होनी चाहिए, ठीक है। ये हो गया छः, छः के बाद में सर एक दो और तीन, तीन यहाँ हो गया। फिर उसके बाद में सर तीन के बाद में हो गया एक और दो, ठीक है। अब किसी को कोई प्रॉब्लम, जब मेरे को पता है कि मैं मैंने पासा पटका, ठीक है जी, पासा अगर मैंने पटका और पासे में मेरे छः आ गया, तो मेरे को इतना अंदाजा रहता है कि सर इस छः के पीछे पै है, जिसको सिंगल वन बोला जाता है, ठीक है। इतना तो आप लोगों को सभी को पता रहता है, जी सर मेरे को बिल्कुल पता है। अब देखिए मैं एक चीज आप लोगों के लिए और क्लियर कर दूं, चाहे पासे का सिंपल पासे का ऑप्शन क्वेश्चन हो, मानक पासे का हो, ओपन डाइस का हो, तीनों में से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो, आपका जो आंसर होगा कभी भी एक नहीं होगा।
पॉसिबिलिटी होगी एक होने की, उम्मीद होगी कि ये आपका ऑप्शन सही हो सकता है, लेकिन अगर वहीं में ऑप्शन को बढ़ा दिया जाए, चार की जगह छह कर दिया जाए और ऑप्शन निकल जाएँगे। मल्टीपल आंसर होते हैं, एक से ज़्यादा आंसर होते हैं पासे में, क्योंकि इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये चीज़ मैंने आप लोगों के लिए पहले ही क्लियर कर दी कि जो भी मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, जो भी मैं पढ़ाऊंगा उस चीज़ का एक आंसर नहीं होगा, आंसर पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है इसमें पासे में। ये ऐसा ही टॉपिक है। चलिए आते हैं ओपन डाइस के ऊपर। इस वाले पासे को मैंने ये खोल के एक फिगर दे दिया, किसी को कोई प्रॉब्लम? I hope यहाँ तक आप लोग अच्छे से समझ पा रहे होंगे, ठीक है। ये इस पासे को मैंने खोल के ये प्रारूप दे दिया, एक दो तीन, एक दो तीन, चौथी इसके जस्ट पीछे में जाएगी, पांचवी इसके जस्ट पीछे जाएगी, छठी इसके जस्ट पीछे जाएगी, ठीक है। टॉप के नीचे बॉटम आएगी, इसके पीछे इसकी सरफेस जाएगी, इसके पीछे इसकी सरफेस जाएगी। यानी कि एक फलक अगर मुझे दिख रहा है, एक फलक अगर मुझे दिख रहा है तो दूसरा फलक उसके जस्ट नीचे होगा, एक दूसरा फलक मुझे दिख रहा है तो तीसरा फलक उसके जस्ट पीछे होगा घूम के, ठीक है। वो इस एक बार इसमें मैं दिखा देता हूं आप लोगों को, ये देख लीजिए कहाँ है, ये वाला देख लीजिए, ये देखिए ये छह है, तो आप लोगों को अच्छी तरह से पता है कि छह के जस्ट नीचे यहाँ यहाँ पे पै होगा। ये पांच है तो आप लोगों को पता है इसके जस्ट पीछे दो होगा, ये चार है तो इसके पीछे जस्ट पीछे इसका तीन होगा। ये चीज़ आप लोगों को क्लियर है अच्छे से। चलिए अब अपने उसी क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं जिस पर हम चल रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज़ मेरे को बताइएगा, इसमें सिर्फ यह ज्ञात करना है कि छः, एक के पीछे क्या होगा, छः, ये चीज़ आप लोगों को पता है। यही आपको ओपन डाइस में बताना है कि एक दूसरे के अपोजिट क्या होगा, ठीक है। अपोजिट में आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन करके समझा के उदाहरण दे दे के समझाऊंगा। अब आप समझ लीजिए थोड़ा सा कि उल्टे का मतलब क्या होता है, उल्टे का मतलब क्या होता है। अब मैं एक बोल रहा हूं कि एक परिवार में तीन दंपत्तियां रहते हैं, एक परिवार में तीन दंपत्तियां रहते हैं। जी सर मान लिया, कोई दिक्कत नहीं। दंपत्ति किसे कहते हैं? दंपत्ति कहते हैं पति पत्नी को, ठीक है। अब उसके बाद में देखिएगा मैं उन दंपत्ति का थोड़ा सा रिनोवेट कर देता हूं, लिख देता हूं क्या, सीता है जो राम की पत्नी है, इजली वे में समझ पा रहे हैं आप, ठीक है। गीता है वो श्याम की पत्नी है, ये भी आप अच्छे से समझ पा रहे हैं। यहां तक समझने में कोई किसी को कोई प्रॉब्लम? अब उसके बाद में शोभा है, ठीक है जी, राम श्याम हो गए, फिर उसके बाद में शोभा है जो घनश्याम की पत्नी है, ठीक है सर। वर्ड पे मत जाना यार, कुछ भी लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। समझाने के जो मैं समझा रहा चाह रहा हूँ वो बताइए, ठीक है जी। अब उसके बाद में मैंने शोभा और घनश्याम को मिटा दिया। मैंने ऊपर दो लाइन लिखी थी, एक परिवार में छह सदस्य रहते हैं, छह सदस्य, फिर उसके नीचे लिखा था वो तीन दंपत्ति हैं, उनमें तीन दंपत्ति हैं, ठीक है जी। मैंने क्या चीज लिखी कि एक परिवार में छह सदस्य रहते हैं, उनमें से सर तीन दंपत्ति हैं, ठीक है जी, उनमें से तीन दंपत्ति हैं, ठीक है, आप लोग समझ गए। सीता राम की पत्नी है, ये चीज मैंने लिख के दे दी आप लोगों के लिए, ठीक है सर। अब उसके बाद में देखिएगा गीता श्याम की पत्नी है, ये भी मैंने लिख के दे दिया। मैंने दो लाइन आप लोगों के ऊपर दी थी, पहली वाली लाइन आप लोगों के लिए सर ये दी थी मैंने कि एक परिवार में छह सदस्य हैं, तो आप लोगों को इस चीज से अंदाजा लग गया कि अभी दो सदस्य और बचे हुए हैं, अभी दो सदस्य और बचे हुए हैं। अब उसके बाद में दूसरी चीज आप लोगों को इससे ये पता चली कि जो दो सदस्य बचे हुए हैं, अगर हमें उनका नाम पता चल जाए कि वो नाम कौन-कौन से हैं, मैं बता दिया उनका नाम, एक का नाम शोभा है, ठीक है, और एक का नाम घनश्याम है, ठीक है जी, एक का नाम शोभा है, एक का नाम घनश्याम है। तो आप लोग इनका रिलेशन बता दोगे एक दूसरे में कि शोभा घनश्याम की पत्नी है कैसे, क्योंकि मैंने ऊपर डिनोट कर दिया छह सदस्य हैं और तीन दंपत्ति हैं। ये चीज यहाँ तक आप लोगों को क्लियर आई, आ गई अच्छे से समझ में कि आपने, मैंने कुछ नहीं बताया, आपने थोड़ा सा अपना लॉजिक लगाया, अपना माइंड यूज किया कि दो का रिलेशन मैंने बता दिया, बाकी दो का आपने, एक का आपने निकाल लिया। मैंने नाम बताया शोभा और घनश्याम, बचे कुछ दो दम, दो लोग हैं जो इस परिवार में रहते हैं जो कि छह की संख्या को पूरा करेंगे, ठीक है ना, जो कि छह की संख्या को पूरा करेंगे। अब देखिएगा क्या इनका आपने रिलेशन निकाल लिया। नेक्स्ट पे चलता हूं अब मैं। अब मैंने बोला कि सर ये एक ओपन डाइस है, इसका मुझे पता था एक के अपोजिट छः आएगा, तो मुझे यहाँ पे बताओ कि एक के अपोजिट यहाँ क्या आएगा। इस वाले ओपन डाइस में मेरे को विपरीत परत ज्ञात करनी है कि ये खुला भाषा है कि एक के विपरीत क्या है, एक के उल्टा क्या है, एक के पीछे क्या है, ठीक है, तीन के पीछे क्या है, दो के पीछे क्या है, चार के पीछे क्या है, वो चीज़ मेरे को पता करना है, वो चीज़ मुझे यहाँ पे पता नहीं है। तो इस चीज़ में आप हमेशा नोट कर लीजिए कि एक डिजिट का अल्टरनेटिव डिजिट एक के पीछे होता है, उसका उल्टा होता है, उसकी उल्टी फलक होती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप अच्छे से समझ लीजिए कि एक डिजिट का वो जो माना जाता है उसको अल्टरनेटिव बोलते हैं, यानी कि वैकल्पिक, हिंदी में अल्टरनेटिव को बोलते हैं वैकल्पिक, ठीक है जी। अल्टरनेटिव का होता है वैकल्पिक। अब अल्टरनेटिव वर्ड को मैं आप लोगों को समझा देता हूं, एकांतर, ठीक है। अपनी हिंदी की भाषा में, मैथ की भाषा में आप इसे एकांतर भी बोल सकते हैं। आप सर एकांतर होता क्या है, अल्टरनेटिव होता क्या है? आप तो अभी फर फर से बोलने लगोगे ये इसका अल्टरनेटिव, ये इसका अल्टरनेटिव, ये इसका अल्टरनेटिव। तो उस अल्टरनेटिव को वर्ड को समझ लो। अब देखो ये रिलेशन आप लोगों को समझ आ गया, तो मैं सीता को यहाँ बैठा रहा हूँ, ठीक है जी, सीता। अब उसके बाद में मैंने गीता को यहाँ बिठाया, अब मैंने राम को यहाँ बिठाया, तीनों सीक्वेंस में बैठे हैं, क्रम में बैठे हुए हैं। अब मैंने सीता को बोला, सीता आप अपने अल्टरनेटिव वाले व्यक्ति को बुला दीजिए, मुझे उससे बात करनी है, ठीक है, थोड़ा सदिया के बारे में, उसकी शादी के बारे में, ठीक है। तो सीता ने क्या कहा, उसके बगल में बैठी थी गीता, ये आ गई एकांतर, यानी कि एक का अंतर। तो उसने राम को बुला दिया, राम तुझे gopal sir बुला रहे हैं और शादी के लिए, तुम्हारी शादी के लिए बात करने, उन्होंने लड़की देखी है बहुत अच्छी, ठीक है। ये चीज इसको सीता ने बताई राम को। अब इसने गीता को क्यों नहीं बताई, क्योंकि सर मैंने इसको बोला था कि आपको अपना अल्टरनेटिव व्यक्ति को बताना है, ना कि इसको।
अल्टरनेटिव का मतलब है एक अंतर, यानी कि एक का अंतर, एक को छोड़ के जो नेक्स्ट व्यक्ति होगा। आप लोगों ने सूर्यवंशी मूवी देखी होगी, उसमें एक हीरो है जो बस में लोगों को परेशान करता है, बोलता है तुम नहीं नेक्स्ट वाला, उसको बुलाना, वो सोता रहता है, फिर उसको बोलता है तुम्हारा नेक्स्ट वाला, फिर उससे नेक्स्ट वाला, फिर उससे नेक्स्ट वाला बोलता है, फिर उसके बाद में उसको बोलता है भाभी जी कैसी हैं घर पे, सब ठीक ठाक, दीपावली पे आएँगे, अगरबत्ती फूलबत्ती जलाएँगे। तो वो, वो बोलता है कि अल्टरनेटिव, एकांतर, मतलब एक के अंतर वाले को बुलाओ, तुम नहीं, तुमसे अगले वाले को बुलाओ, अगले वाला अगले वाले को बुला देता है, फिर उसको बोलता है सर तुम नहीं, अगले वाले को बुलाओ। तो सूर्यवंशी मूवी में ये सीन दिखाया गया अल्टरनेटिव वाला, ठीक है। एकांतर का मतलब आप अच्छे से समझ गए, अल्टरनेटिव का मतलब आप अच्छे से समझ गए। अल्टरनेटिव वर्ड वही होता है कि मैं अगर चार को बोलूं, चार भाई तो अपने अल्टरनेटिव को बुला, मुझे उसकी शादी की बात करनी है, लड़की देखी है, तो वो बोलेगा सर दो को छोड़ दो, तो अगले तीन पे पहुँच जाओ, अल्टरनेटिव। एकांतर, वैकल्पिक, समझ गए अच्छे से? ये वाली चीजें आपको अच्छे से समझ आ गई। सूर्यवंशी वाली मूवीज वाला सीन आपके माइंड में दोहरा गया कि उसने वो बोला था ना अगले वाले को बोला, उसने बोला अल्टरनेटिव को बुलाओ, नेक्स्ट वाले को, तुम नहीं, तुमसे तुम्हारे जो आगे बैठा वो नहीं, उससे भी अगले वाले को बुलाओ आप। तो वो चीज को आप अच्छे से समझ जाइए। इसमें अल्टरनेटिव का मतलब, मैंने सीता को बोला सीता उस व्यक्ति को बुलाइए जो आपके अल्टरनेटिव है, मुझे उसकी शादी की बात करनी है, तो उसने गीता को छोड़ा राम को बुलाया क्योंकि ये अल्टरनेटिव हो जाएगा। आगे समझ में अच्छे से? चलिए सर अब चलता हूँ नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, चलिए यहाँ तक आप अच्छे से समझ पाए होंगे अल्टरनेटिव वर्ड का मतलब क्या होता है, वैकल्पिक, एकांतर, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई। मैंने ये दो एग्जाम्पल इसीलिए उठाए थे। अब देखिए मैं एक और एग्जाम्पल आप लोगों के लिए उठा देता हूँ, ठीक है। मेरे को ये बताना कि इसमें एक दूसरे का अल्टरनेटिव कौन सा वर्ड होगा, ठीक है जी। थोड़ा सा लॉजिक लगाना है इसमें। अब मैं आप लोगों को एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ कि हमारी फैकल्टी है सौरभ सर जी, कि सौरभ सर आप लोगों के लिए पॉलिटी पढ़ाते हैं, ठीक है। सौरभ सर आप लोगों के लिए पॉलिटी पढ़ाते हैं, और एक है आपके gopal sir जो कि हम ही हैं। gopal sir आपको रीजनिंग पढ़ाते हैं, ठीक है ना। अब मैं एक लाइन लिख के दे रहा हूं आप लोगों के लिए कि सौरभ सर और gopal sir के पास में एक हज़ार रुपये हैं। ये लाइन मैंने आप लोगों के लिए लिख के दी और एग्जाम्पल के तौर पर, समझाने के तौर पर कि मैंने बोला कि मेरे पास और सौरभ सर के पास में एक हज़ार रुपये हैं। अब उसमें सौरभ सर ने एक लाइन और ऐड कर दी, वो क्या लाइन ऐड करी वो आप अच्छे से समझिएगा। डाइस में तो बाद में चलेंगे, पहले बेसिक बेसिक क्लियर करते हैं। बेसिक बेस, अगर बेस मजबूत रहेगा तो आप बिल्डिंग दस मंजिल बनाओ, बीस मंजिल बनाओ, पचास मंजिल बनाओ, ये चीज डिपेंड नहीं करता, ठीक है। बस आप लोगों के लिए बेस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है सर। अब इस बेस चीज का ये समझिए कि मैंने बोल दिया कि सौरभ सर के पास एक हज़ार रुपये हैं, नहीं हम दोनों के पास एक हज़ार रुपये हैं, और सौरभ सर ने बोल दिया तो मेरे पास पाँच सौ रुपये हैं। स्टेटमेंट कितने हो गए, दो, एक मैंने दिया, एक सौरभ सर ने दिया। सौरभ सर ने बोला कि मेरे पास पाँच सौ रुपये हैं, मैंने बोल दिया कि मेरे और सौरभ सर के साथ दोनों के पास पाँच पाँच सौ हज़ार रुपये हैं। तो आप अपनी तरफ से एक लॉजिक लगाएँगे, सर gopal sir ने बोला अभी कि हम दोनों के पास हज़ार रुपया है, और सौरभ सर ने बोला कि हमारे पास पाँच सौ रुपया है तो बच्चा कुचा पाँच सौ रुपया कहाँ गया? लगता है gopal sir के पास है। gopal sir छुपा रहे हैं पाँच सौ रुपया। जी हाँ, आपने लॉजिक सही लगाया, पैसा gopal sir के पास ही है। तो वही चीज बता रहा हूं मैं आपको, अपने से दिमाग लगाना है, दोनों चीजों को याद रखना है। पहला मैंने फैमिली वाला एग्जांपल दिया था कि एक परिवार में तीन दंपत्ति रहते हैं, टोटल छह सदस्य रहते हैं। दो का रिलेशन मैंने बता दिया था, तीसरे का रिलेशन आपने खुद निकाला था। उसी तरह से इसमें भी याद आप लोगों को याद रखना है कि मैंने सिर्फ एक कंडीशन बताई थी, एक कंडीशन सौरभ सर ने बताई थी, लेकिन जो तीसरी कंडीशन थी आपने खुद से निकाल दी, ठीक है ना। एल एच एस बराबर आर एच एस आप लोगों ने प्रूव कर दिया कि पांच सौ रुपये gopal sir छुपाए हैं, हमारे पास नहीं है यार, ब्लेजर भी हम कर्जा से पहने हैं। आइए समझते हैं क्या बोल रहे हैं। ये वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? ये वाला क्वेश्चन बोल रहा है कि सर एक दूसरे के अल्टरनेटिव यानी कि एक दूसरे के अपोजिट से पढ़ते हैं कौन सी वाली होंगी, ठीक है ना। वो आप लोगों को याद, मैंने अभी आप लोगों को अल्टरनेटिव को बहुत एक्सप्लेन करके हिंदी में प्यारे प्यारे वर्डों में आप लोगों के लिए समझाया था कि सर अल्टरनेटिव का एक्चुअल मतलब क्या होता है, ठीक है। आप लोग समझ पाए होंगे मैंने क्या बोला था। यहां पे थी सर सीता, सीता थी, ठीक है। यहां पे थी गीता, ठीक है जी गीता, और यहां पे था राम। मैं इस अल्टरनेटिव वर्ड पे क्यों फोकस कर रहा हूं कि ओपन डाइस जहां जहां मैं नाम लूंगा, ओपन डाइस को जितना भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा, जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा, एमसीक्यू टाइप कराऊंगा, प्रीवियस ईयर कराऊंगा, हर क्वेश्चन में मैं अल्टरनेटिव का यूज करूंगा। तो अल्टरनेटिव पे इसलिए मैं बहुत ज्यादा फोकस कर रहा हूं कि आप लोगों को अल्टरनेटिव का मतलब मैं अच्छे से समझा पाऊं। मैंने सीता को बोला, सीता तुम अपने अल्टरनेटिव वाले व्यक्ति को बोला मुझे उसकी सदिया का बात करना है, ठीक है। अब मुझे उसकी शादी की बात करना है। सीता अपने अल्टरनेटिव वाले व्यक्ति को बोला, सीता ने क्या बोला कि गीता को छोड़ के और बुला दिया राम को। क्यों? अल्टरनेटिव का मतलब होता है एक अंतर, एक का डिफरेंट, वैकल्पिक, ठीक है ना। एक का अंतर उसने सीता को छोड़ा और राम को बुला दिया। हम बोले गीता को काहे नहीं बुलाए? तो बोलने लगी सर तुमने बोला था अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव तो मेरा नाम राम ही होगा, एक को नेक्स्ट छोड़ के, ठीक है। ये वाला एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया। अब उसके बाद में सीधा मैं चलता हूँ अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में मैंने पूछा सर चार का अल्टरनेटिव बताओ मुझे क्या होगा, चार का अपोजिट नंबर क्या होगा पासे के तौर पर। सर चार का अपोजिट नंबर होगा तीन। क्यों होगा? क्योंकि सर आपने बोला ना चार का अल्टरनेटिव बताओ, अपोजिट नंबर बताओ, चार के जो पीछे आएगा परत पे आएगा डाइस में, छह के पीछे एक आएगा, इसी तरह से चार के पीछे तीन आएगा, क्योंकि नेक्स्ट इसके दो है, दो से अगला सूर्यवंशी मूवी में ऐसे ही तो बोलता है, हे भाई अपने आगे वाले को बुलाना, नेक्स्ट भाई, हे बाजू वाले को बुलाना, हे बाजू वाले को बुलाना, हे बाजू वाले को बुलाना, तो इस तरह से बोलता है ना वो सूर्यवंशी मूवी में, बस में जो बैठे हुए लोगों को परेशान करता है, भाभी जी को बोलना दिवाली पे आएंगे, फुलवंती जुड़ाएंगे, ऐसा ऐसा करके कुछ मजे लेता है। तो उसी तरह से वो अल्टरनेटिव बोलता है। अब मैं पूछता हूँ सर आप लोगों से दो का अपोजिट क्या होगा, तो दो का अपोजिट वन होगा। यहां तक आप लोगों के लिए कोई समस्या, कोई दिक्कत? एक दो तीन चार, चार डब्बे दे रखे थे, चार व्यक्ति दे रखे थे, चार का अपोजिट आपने बता दिया तीन, दो का अपोजिट आप लोगों ने बता दिया एक, ठीक है। अब उस, अब उसके बाद में आप लोगों को क्या बताना है, आप लोगों के लिए बताना है कि सर छह का अपोजिट क्या होगा। छह का अपोजिट उस ट्रिक से निकलेगा जो मैंने सदिया वाला बताया था अभी। एक फैमिली में तीन, तीन दंपत्ति रहते हैं और छह सदस्य रहते हैं। एक फैमिली में तीन सदस्य, <laughs> तीन दंपत्ति रहते हैं, छह सदस्य रहते हैं। तो दो का रिलेशन मैंने बता दिया था, तीसरे का आप अपने आप बताओगे। तो वही वाली चीज़ है कि एक बात बताइए, दो का मैंने बता दिया तो छह का अपोजिट ऑटोमेटिक फाइव हो जाएगा, क्योंकि दो ही तो लोग बचे हैं। और ये चीज़ मैंने कर क्लियर कर दी थी कि एक दूसरे के अपोजिट हैं, एक दूसरे में दंपत्ति हैं। ये चीज़ मैंने अभी क्लियर की थी आप लोगों के लिए। अल्टरनेटिव का क्या मतलब था? सीता को बोला, यार तू अपने अल्टरनेटिव को बुलाओ प्लीज़, मुझे उसकी शादी की बात करनी है। उसने गीता को छोड़ दिया, राम को बुला दिया, क्योंकि अल्टरनेटिव का मतलब एक को छोड़ के अगला, एकांतर। एकांतर का मतलब वो एक का डिफरेंट। आपने जीपी में गुणोत्तर गुणोत्तर श्रेणी और समांतर श्रेणी एपी में आप लोग उस चीज़ को मैथमेटिक्स में पढ़ोगे। मैथ वाले टीचर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाएँगे एपी और जीपी का मतलब क्या होता है, समांतर श्रेणी और गुणोत्तर श्रेणी। ठीक है सर। अब उसके बाद में देखिएगा, ये चार का अपोजिट मैंने पूछा, आपने तीन बता दिया, दो का अपोजिट मैंने पूछा वन बता दिया, पाँच, छह का अपोजिट मैंने पूछा, आपने पाँच बता दिया। कैसे बता दिया? क्योंकि एक दूसरे का अल्टरनेटिव है, ठीक है ना। एक दो तीन चार, इससे अगला ये उसने बता दिया मेरा अपोजिट ये होगा, इससे अगला ये उसने बता दिया मेरा अपोजिट ये होगा, पाँच का अपोजिट छह होगा, ठीक है। यानी कि इस चार के विपरीत फलक पर डाइस में क्या आएगा सर? तीन आएगा। दो के विपरीत फलक पर डाइस में पासे में क्या आएगा? एक आएगा। छह का विपरीत ऑटोमेटिक पाँच हो जाएगा। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? मैंने कम से कम 20 मिनट इस टॉपिक पर लेक्चर दिया है, भाषा दिया, भाषण दिया है, किस लिए? आप लोगों को इजी करने के लिए चीज़ों को। मैं ये नहीं चाहता, मैं चाहने के लिए तो दो मिनट बता दूँ, इसका अपोजिट ये, इसका अपोजिट ये, फटाक से निकलो और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो आप लोग। नहीं, बेसिक आप लोगों का बेस अगर क्लियर होगा तो हाई लेवल टॉप लेवल के क्वेश्चन आप बड़ी आसानी से बना पाएँगे, बट आप लोगों को बेस क्लियर कराना मेरा मोटिव है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या करा है, नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए ये भी एक खुला पासा है, ये भी एक खुला पासा है, उसमें पूछा गया है कि सर एक दूसरे के अपोजिट बताओ, ए के अपोजिट कौन सा होगा। मैंने अभी आप लोगों को क्या बताया था, ए का अल्टरनेटिव जो होगा वो ए का अपोजिट होगा। ए जो फलक है उसके विपरीत क्या होगा, मैंने यहाँ पे एक पासा छापा, ठीक है सर, ये मैंने एक पासा छापा, इसका मैंने चेक किया कि क्या सिस्टम है क्या सिस्टम नहीं है, ये मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा दिया है। अब मैंने बोला कि ए बी और सी, अब उसने मेरे से पूछा सर ए के अपोजिट क्या होगा, सर ए के अपोजिट ये टॉप पे है, ये टॉप पे, और जो बॉटम पे होगा ना, जो बॉटम पे होगा, जो नीचे होगा वो एक का अपोजिट होगा, तो इसका मतलब ई सर नीचे होगा जस्ट, जो कि हमें शो नहीं हो पा सकता। एक पासे की हमें हमेशा तीन ही परत दिखेंगी, ठीक है, क्योंकि ये थ्री डायमेंशनल फिगर है, इसकी हमें तीन ही दिखेंगे। अगर मेरे पास वो नोट फाइव होता तो मैं आप लोगों को घुमा के भी दिखा देता पासे को कि पीछे से पासा कैसा दिखता है। अभी थोड़ा नोट फाइव इसमें चालू होगा, नोट थ्री पे हम लोग वर्क कर रहे हैं। अब देखिएगा फिर उसके बाद में बी का अपोजिट, बी का अपोजिट ये यहाँ है, इसके जस्ट पीछे बी का अपोजिट होगा, ठीक है। सी सी यहाँ है, सी के जस्ट पीछे उसका अपोजिट होगा, तो उसी वे में ए का अपोजिट ई, ए टॉप पे था, ई बॉटम पे था, ए का अपोजिट बी हो जाएगा फलक में कि डाइस पासे ए की विपरीत सतह कौन सी होगी सर, ए की विपरीत सतह ई होगी, क्यों? क्योंकि ये एक अल्टरनेटिव है, ए से गए डी पे, एक छोड़ दिया, फिर उसके बाद में नेक्स्ट इसका अपोजिट होता है सर सी, सी की अपोजिट क्या हो जाएगी सर, सी की अपोजिट हो जाएगी डी। सर कैसे हो जाएगी? अल्टरनेटिव, एक को छोड़ा दूसरे पे मैं कूद गया डायरेक्ट, ठीक है जी। अब उसके बाद में मेरे पास दो ही बचे थे, मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल देके क्या बताया था कि सर एक बात बताइए, सीता राम की पत्नी है, ठीक है जी। रेडो यार राम। गीता श्याम की पत्नी है, एक परिवार में छह सदस्य हैं, तीन दंपत्ति हैं। तो आप लोगों से मैंने पूछा था, क्या कोई भी एग्जांपल ले लेते हैं, मैंने पूछा था आप लोगों से, रूबी ले लो, कोई भी था नाम तो मेरे को याद नहीं है, रूबी और इसके बाद में गोलू के बीच में क्या संबंध है, तो सर ये भी तो पति पत्नी होंगे, तो मैंने बोला ये इसका अपोजिट है, ये इसका अपोजिट है, तो एफ और बी भी तो एक दूसरे के अपोजिट फलकें होंगी, दो ही फलकें बची हुई हैं। देखिए A B C D E F. अब समझिए अच्छे से क्या समझाना चाह रहे हैं हम। हम ये समझाना चाह रहे हैं कि ए ई का अपोजिट है, ए ई का अपोजिट है, समझ गए। सी डी का अपोजिट है, सी डी का अपोजिट है, बचे दो अपोजिट तो आपस में एक दूसरे के ही होते हैं। यहाँ तक आप लोग समझ पा रहे हैं अच्छे से। एक बात बताइए आप मेरे को, ए ई का अपोजिट है, सी डी का अपोजिट है, नंबर दो बच गए, आपस में अपोजिट है, तो डी ई का डायरेक्टली अपोजिट भी तो हो जाएगा सर। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? मेरे हिसाब से यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। चीज़ों को बहुत आसान तरीके से समझाना चाह रहा हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ तक अगर आप लोगों को समझ आ रहा है तो बताइए, मैं नेक्स्ट आगे बढ़ता हूँ क्वेश्चन की तरफ। चलिए सर नेक्स्ट बढ़िए, क्या कह रहे हैं क्वेश्चन। अब उसके बाद में एक ये और आ गया, चाहे ऐसे पड़ा हो, ऐसे खड़ा हो, ऐसे लेटा हो, फिगर आपको छह ही दी जाएंगी, क्योंकि एक पासे की छह ही फिगर होती हैं। आप लोग समझ पा रहे हैं, एक पासे की छह ही फिगर होती हैं, छह ही उसके बॉक्स होते हैं, तीन दिखते हैं, तीन दिखते नहीं। अगर पासे को खोल दिया जाए तो छह की छह डायमेंशन आप लोगों को दिख जाती है। मैंने क्या बोला था कि जेड का अपोजिट फलक ए हो जाएगा, क्यों? अल्टरनेटिव को छोड़ दो बीच वाले को। ओ का अपोजिट नंबर क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, बीच वाले को छोड़ दो, अल्टरनेटिव को एकांतर नंबर चाहिए। मैंने सीता को बोला, अपने अल्टरनेटिव को बुलाओ, उसने राम को बुलाया, गीता को छोड़ गया। एग्जाम्पल मैंने समझाया था, क्यों? क्योंकि उसकी शादी की बात करनी थी मुझे। सूर्यवंशी मूवी में वो नेक्स्ट वाले को बुलाता है, वो भी अल्टरनेटिव बोलता है कि तुम्हें नहीं चाहिए, तुमसे काम ही नहीं है, अल्टरनेटिव वाले से काम है, तुम्हारे जो आगे बैठा उसको बोलो कि आगे वाले को बुलाएगा, समझ गए। इसी तरह से अब देखिएगा नेक्स्ट पी का, जब एक बात बताइए दो ही बच गए और आप दूसरे के एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो पी का जो अपोजिट फलक हो जाएगी वो ए एच हो जाएगी। अब उसके बाद में इसको मैं उसमें डाइस में एक बार कन्वर्ट करके दिखा देता हूँ कि सर कैसे होगा। ये देखिए, अब उस अब उसके बाद में समझिए पी, ठीक है सर, जेड और एस। जेड यहाँ पे जेड को क्या लिख सकते हैं सर, जेड का जो अपोजिट नंबर होगा वो जस्ट बॉटम में आ जाएगा नीचे। जेड को क्या कहेंगे, ए, जेड टॉप पे तो ए नीचे पे आ जाएगा। पी अगर यहाँ है, पी का अपोजिट क्या है सर, हैच, हैच इसके पीछे चला जाएगा घूम के। एस यहाँ पे, एस का अपोजिट क्या है सर, एस का अपोजिट है ओ, ओ इसके साइड में आ जाएगा पीछे की साइड घूम के। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम, मैंने सिर्फ अभी तक आप लोगों को अपोजिट नंबर समझाए हैं, वो भी अच्छे से, ठीक है। सिर्फ अपोजिट नंबर समझाएं कि खुले हुए पासे के अपोजिट नंबर, अपोजिट फलक, पीछे वाली फलक किस तरह से निकालनी है, आप लोग समझ पाए अच्छे से। चलिए चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्या कह रहा है, ये आगे gopal sir स्मार्ट लग रहे हैं एकदम भौकाल। चलिए नेक्स्ट क्या कह रहा है, अब समझते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगर आप लोगों को विजिबल नहीं हो पा रहा तो मैं क्वेश्चन को एक बार थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। ठीक है जी, ये वाला क्वेश्चन मैंने कर दिया हल्का सा बड़ा, और इसको मैं ले गया ऊपर की साइड, ठीक है। अच्छा जी, ये वाला डाइस मैंने साइड में रख दिया है ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाएँ, ठीक है जी, ये आप लोगों की अर्थ है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन को सम... अरे यार हम बड़ा कर रहे हैं वो छोटा होता जा रहा है भाई साहब, ऐसा कैसे होना बोलो। हाँ जी, अब देखिए ये वाली छह परतें दे रखी हैं, अब आपको फटाक से बताना है, अब टाइम नहीं लेना। मैंने इतना बेसिक में टाइम लिया आप लोगों को समझाने के लिए, चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए टाइम लिया, अब आपको टाइम नहीं लेना, आपको धुआंधार उड़ा देना क्वेश्चन को। बस क्वेश्चन दिखा उड़ा दो, क्वेश्चन दिखा उड़ा दो। अब देखिए एफ है, एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा सर, बी। क्यों? क्योंकि अल्टरनेटिव है, एक से अगला वाला उठाना है, ठीक है सर। अब उसके बाद में देखिए सर ई, ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, सी। सर अल्टरनेटिव उठाना है, एक को छोड़ के धड़ाक से उठा देना आप लोगों को। नीचे लिख देना है सर एफ, एफ का जो अपोजिट नंबर होगा वो क्या होगा, एफ का जो अपोजिट है वो मैं इसके नीचे लिख रहा हूँ, एफ का अपोजिट है बी, ठीक है जी। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? अच्छा, अब उसके बाद में ई, ई का जो अपोजिट नंबर है वो सी है, ई का जो अपोजिट नंबर है वो सी है, ठीक है जी, सी, ये इसका अपोजिट नंबर, अपोजिट फलक। अगर ई दिखेगी तो सी पीछे छुप जाएगी, ई दिखेगी तो सी पीछे छुप जाएगी, और एफ दिखेगी तो बी पीछे छुप जाएगी, जिस तरह से इसमें है। इसमें अब छः दिख रहा है तो एक छुपा हुआ है जो नीचे है, चार दिख रहा है तो तीन यहाँ पे पीछे छुपा हुआ है, पांच दिख रहा है तो दो ऐसे छुपा हुआ है, ठीक है। छुपने में किसी को कोई प्रॉब्लम? एक फलक दिखेगी एक छुपेगी, ठीक है ना। इसका मतलब दोनों जो एक दूसरे के अपोजिट होंगी, जो ना तो एक साथ में कभी दिख सकती हैं, ठीक है, और ना ही दोनों एक साथ में छुप सकती हैं। छः और एक को छुपा दो, नहीं छुपा पाएंगे, या तो एक दिखेगी या छः दिखेगी, क्योंकि तीन फिगर तो दिखती हैं डाइस की, ठीक है सर। अब उसके बाद में अब देखिए क्या हो जाएगा, अब उसके बाद में ये वाला हो जाएगा सर, दो का निकाल लिया, तीसरे वाले का क्या होगा, ए का डी होगा। क्यों? क्योंकि सर कोई बचा ही नहीं है। मैंने क्या बताया था आप लोगों को एग्जांपल देके, एक परिवार में तीन <laughs> दंपत्ति रहते हैं, छह सदस्य, दो का मैंने रिलेशन बता दिया, तीसरे का आप अपने आप निकाल लोगे। तो सर एक बात बताइए, ए एफ बी का अपोजिट है, सी ई का अपोजिट है, तो ए डी का तो ऑटोमेटिक हो जाएगा, ठीक है जी, ए डी का अपोजिट हो, डी का अपोजिट हो जाएगा सर ऑटोमेटिक। अब देखिए अब क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हैं। मैंने क्या बताया सर, एक साथ दो फलकें ना तो कभी छुप सकती हैं ना कभी दिख सकती हैं। ये चीज़ आप इससे समझ लो। छः के अपोजिट होती है एक, क्या एक मेरे को दिख रही है? अगर छः छुप, छः दिख रही है तो एक नहीं दिखेगी, एक छुपी हुई है। पांच दिख रहा है तो दो छुपा हुआ है, चार दिख रहा है तो तीन छुपा हुआ है। इसका मतलब दो फलकें, ठीक है ना, एक डाइस की दो परत जो कि एक दूसरे के अपोजिट होती है, ना तो कभी एक साथ छुप सकती है ना एक साथ कभी दिख सकती है, ठीक है। एक दिखेगी तो एक छुप जाएगी, दूसरी दिखेगी तो एक छुप जाएगी। तो इसका मतलब एफ और बी एक साथ ना तो मुझे दिख सकती है ना छुप सकती है। अब मैं चेक कर लेता हूँ इस फिगर का यूज करते हैं इनमें से कौन सा डाइस बन सकता है, ठीक है ना, या फिर इसका कौन सा पार्ट हो सकता है, ये एक क्वेश्चन में पूछ रहा है। देखिएगा एफ और बी एक साथ नहीं दिख सकती मुझे, ना एक साथ छुप सकती है, एक ही दिखेगी एफ और बी में से। एफ इसमें है, बी इसमें है, सर ये तो हो गई मेरी गलत।
क्यों? क्योंकि सर मैंने क्या बोला, एक दूसरे के अपोजिट, वहाँ पे छह दिख रहा है, एक नहीं दिख रहा, छह और एक एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो इसी वे में एफ़ और बी एक साथ नहीं दिख सकते, ये मेरा हो गया गलत जी, ठीक है। अब उसके बाद में मैंने क्या बोला, एक से ज़्यादा आंसर हो सकते हैं डाइस में, ये चीज़ का आप अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है सर। एक से ज़्यादा हो सकते हैं डाइस में, आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब उसके बाद में ई और सी, ई और सी, बड़े समझ रहे हो, ई और सी, ई और सी ना तो कभी एक साथ दिख सकते हैं, ना ही कभी एक साथ छुप सकते हैं। ई और सी, ई और सी, ई और सी एक साथ दिख गए, ये वाला भी हो गया सर गलत। जब एक बात बताइए, छह उस डाइस में तुम्हें दिख रहा है, छह का अपोजिट होता है एक पे, जैसे आप लोग डाइस की भाषा में बोलते हैं, सांप सीढ़ी की भाषा में बोलते हैं, मेरा पे आगे एक आगे बढ़ा दे, ठीक है ना। तो पे दिख रहा है तो पे उसमें छिप रहा है ना, ये चीज आप लोगों को अच्छे से समझ आ रही है? यस सर समझ आ रही है। तो आप लोग यहाँ पे भी तो इसी से समझो यार, समझ काहे नहीं रहे हो बे, ठीक है सर। अब देखिए ई, ई हो गया, ई के बाद में हो गया सर सी, ई सी एक साथ में कहीं नहीं दिख सकते। अब उसके बाद में ए का अपोजिट हो गया सर डी, ए का अपोजिट हो गया डी, ए का अपोजिट डी, ए और डी कभी एक साथ में दिख नहीं सकते, या तो ए दिखेगा डी छुप जाएगा, डी दिखेगा ए छुप जाएगा, समझ रहे हो। चल देखिए ये वाला भी हो गया सर गलत, ठीक है। कैसे ए और डी दोनों एक साथ में दिखना है, तो option B is the correct answer for this question. इस क्वेश्चन के लिए बी आंसर एकदम राइट हो जाएगा, ठीक है जी, और बी में बी हो जाएगा, ठीक है जी, बी आंसर। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? मैंने पहले क्या किया, मैंने सिंपल भाषा में किया सर आप लोगों के लिए, पहले निकाला एफ का अपोजिट बी है, ई का अपोजिट सी है, अल्टरनेटिव, ठीक है ना, एक से अगला वाला उसका अपोजिट होता है। अब आप लोग बोलोगे सर कि अगर यहाँ पे दो तीन खाने बने होते ऐसे करके, एक दो, ये तीन हो गए, और यहाँ पे ई लिखा होता, यहाँ पे बी लिखा होता, यहाँ पे सी लिखा होता, तो कैसे अल्टरनेटिव निकालते, तो कैसे एक दूसरे का अपोजिट होता है? अल्टरनेटिव बेटा अल्टरनेटिव ही होता है, समझ रहे हो? अल्टरनेटिव अल्टरनेटिव ही होता है, चाहे ऐसे हो वैसे हो, क्या फर्क पड़ता है। आप लोगों को पता ही नहीं था अभी कि सीता को बोला, सीता जो उस आदमी को बोला जिसकी मुझे शादी की बात करनी है, उसको गीता को छोड़कर राम को बुलाया था, तो सीधी सी बात है, एफ का अपोजिट यहाँ पे बी हो जाएगा, ई का अपोजिट सी हो जाएगा, सिंपल सी भाषा है। अल्टरनेटिव का मतलब है एक को छोड़ दो, नेक्स्ट वाले को बुला लो आप लोग, उससे आप लोगों को कोई लेना देना नहीं है, किधर लाइन कहाँ जा रही है, ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, इधर आ जाए उधर आ जाए, उससे कोई मतलब नहीं, कहीं भी चली जाए। और लाइन ये ऐसे करके और आगे बढ़ जाए तो तुमको क्या फर्क पड़ रहा है भाई? तुम्हें अल्टरनेटिव से मतलब है बी का पूछे तो ये वाला निकाल दो, सी का पूछे तो ये वाला निकाल दो। तुम्हें डाइस पे वो चीज़ डिपेंड नहीं करनी बेटा कि कहाँ जा रहा है डाइस, कोई दिक्कत नहीं, खुला पासा तो खुला पासा रहेगा, छह पर से ज़्यादा भी नहीं आएंगे आप लोगों के लिए, छह परती आएंगी, कहीं भी देख लेना। चलिए यहाँ तक आप लोगों I hope आप लोग अच्छे से समझ पाए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, चलिए जी, ये आ गया आप लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सर कि gopal sir एक चीज बताइएगा, ये वाला एक खुला पासा दिया गया है, इसमें से ये वाली फॉर्म, ये वाली फॉर्म, ये वाली फॉर्म, ये वाली फॉर्म कौन सी इस पासे से मिलाकर बनाई जा सकती है। ये हमारा डाइस हो गया, डाइस को हम लाएंगे भाई आगे, क्योंकि डाइस के बिना हमारा काम नहीं चलता है। ये रख लिया मैंने डाइस को यहाँ, या फिर ऊपर रख सकता हूँ मैं डाइस को, हाँ जी, नहीं नहीं ऊपर मज़ा नहीं आएगा, नीचे रख लेते हैं, ठीक है सर। ये मैंने रख लिया डाइस को यहाँ। अब उसके बाद में देखिए चेक कीजिएगा क्या है सर ये।
ये क्या है? मैंने क्या बोला था बेटा कि इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? खाली का अपोजिट खाली हो जाएगा, अल्टरनेटिव बीच में एक डिजिट दिएगा, एक को छोड़ दो, एक अंतर का अंतर ले लो। इसका अपोजिट ये हो जाएगा, खाली का अपोजिट फिर से खाली हो जाएगा, ठीक है जी। अब उसके बाद में मेरे पास बचे दो, और दो का एक दूसरे का पॉजिटिव होते हैं, तो ये वाली चीज़ भी एक दूसरे के अपोजिट हो जाएगी। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या? बेटा इजीली वे में मैंने समझाया, बड़े बड़े एग्जाम्पल दे के समझाया। सूर्यवंशी मूवी का एग्जाम्पल लिया था, उसमें जो मजाक करता है, क्या नाम है उसका, ऐसा ही नाम है शायद, I think Kapoor करके, सोनम वो है शायद उसका नाम, मैं I don't know, but आप लोग उस चीज़ को समझो, ठीक है ना। उसमें क्या बोलता है, नेक्स्ट नेक्स्ट, अगले वाले को बुलाओ, अगले वाले को बुलाओ, अगले वाले, अल्टरनेटिव को बुलाओ, तुमको नहीं अगले वाले को बुलाओ। तो उसके बाद में देखिएगा इसका अपोजिट खाली का अपोजिट क्या हो जाएगा बेटा, खाली का अपोजिट हो जाएगा खाली, ठीक है। अब उसके बाद में दूसरे इसका जो ऐसे करके जो बना हुआ है, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट हो जाएगा सर ये वाला, इस फलक का अपोजिट हो जाएगा ये वाला। फिर तीसरे वाले खाली का अपोजिट हो जाएगा सर खाली। यहाँ तक समझने में किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए बेटा, अगर यहाँ तक किसी को कोई समझने में कोई प्रॉब्लम हो तो बताइएगा। अब उसके बाद में मैं नेक्स्ट चलता हूँ। खाली का अपोजिट खाली है, खाली का अपोजिट खाली है, और बिंदी का अपोजिट है ये वाला ड्रॉ, ये वाला, ठीक है ना। अब उसके बाद में मैंने आप लोगों को क्या बताया था, कोई भी दो विपरीत फलक, छः यहाँ पे दिख रहा है, एक छुप रहा है, चार यहाँ पे दिख रहा है, तीन छुप रहा है, पांच यहाँ पे दिख रहा है, दो छुप रहा है। ये डाइस है आप लोगों के लिए, आप ही को लोगों के लिए समझने के लिए बनाया गया। तो इसका मतलब ये दोनों फलके एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो ये दोनों खाली खाली एक साथ दिख नहीं सकती। आप लोग समझ पा रहे हैं? ये दोनों आपस में बिंदी और ये दोनों एक साथ में दिख नहीं सकती, एक ही दिखेगी, एक छुप जाएगी। तो ये देखिए, ये डॉट है और ये ये है, डॉट और ये एक साथ सर नहीं दिख सकती, ठीक है जी। अब उसके बाद में डॉट और ये एक साथ नहीं दिख सकती, डॉट और ये एक साथ नहीं दिख सकती, ये दोनों एक दूसरे अपोजिट है। ये वाली और ये वाली परत दोनों एक साथ में कभी दिख नहीं सकती, ना ही एक साथ में कभी छुप सकती हैं। एक दिखेगी, एक छुप जाएगी। यहाँ पे छह दिख रहा है तो छह का अपोजिट एक होता है डाइस में, तो एक छुपा हुआ है, छह दिखा हुआ है। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? I hope आप लोग आसानी से समझ पा रहे होंगे। मैं बहुत प्रेम से और शांतिपूर्वक दिखा रहा हूँ, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा कौन सा वाला, B is the correct answer, ठीक है जी। एक इसका ले लिया, एक इसका ले लिया, ठीक है ना, दोनों तो किसी का नहीं लिया, एक इसका ले लिया, एक इसका ले लिया, एक इसका ले लिया, तीनों से मिलाकर बना दिया ये वाला। यहाँ तक किसी को कोई problem? I think, I hope आप लोग अच्छे से समझ पा रहे होंगे। चलिए सर चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, आज आप लोगों के ओपन डाइस तो हो सकता है अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। ये वाली फॉर्म बन गई, ये वाली फॉर्म बन गई तो मैंने आप लोगों को क्या बताया था सर, दो का अपोजिट हो जाएगा चार। धुआंधार उड़ाते चलो, टाइम मत लगाओ, क्वेश्चन को देखो उड़ा दो। अब उसके बाद में देखिए सर दो का अपोजिट क्या हो जाएगा, दो का अपोजिट हो जाएगा सर तीन। कैसे? दो अभी तो बताया था थोड़ी देर पहले यार कि अल्टरनेटिव होता है। अरे रुको यार, gopal sir भावनाओं में बह जाते हैं। छह का अपोजिट होगा तीन, ठीक है। दो का अपोजिट हो गया चार, छह का अपोजिट हो गया तीन। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? अच्छे से समझ आ रहे हैं? दो का अपोजिट हो गया, अल्टरनेटिव को छोड़ दिया, इसके बाद में छह का अपोजिट अल्टरनेटिव को छोड़ दिया, इसका अपोजिट। अब उसके बाद में एक का अपोजिट हो जाएगा पाँच। ये चीज़ ही तो मैंने बीस मिनट पहले में समझाया था आप लोगों के लिए। अपोजिट नंबर आ गए किसी को, इनको यहाँ पर ड्रॉ कर लो, टाइप कर लो, अच्छे से समझ आएगा। देखिए सर, पहला, पहला में क्या था, दो का अपोजिट, नीचे क्या लिखा हुआ था उसके दो के अपोजिट के नीचे चार था, ठीक है जी। फिर उसके बाद में दूसरा वाला क्या, दूसरा वाला था सर मेरा छः, छः का अपोजिट क्या था, तीन था सर, ठीक है, तीन। अब उसके बाद तीसरा वाला क्या, एक, एक का अपोजिट क्या था सर, पाँच। अब एक बात बताइए, ये दूसरे की एक दूसरे की अपोजिट साइड हो गए, विपरीत फलक हो गए, एक साथ ना तो दिख सकते हैं ना ही कभी छुप सकते हैं। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? ये वाली फलकें ना तो कभी एक साथ दिख सकती है ना कभी एक साथ छुप सकती हैं। तो एक बात बताइएगा आप लोग कि दो और चार या तो दिए होंगे, ठीक है ना, इनमें से एक दिया होगा वो वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, इन दोनों में से एक दिया होगा वो वाला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, इन दोनों में से एक दिया होगा बिल्कुल सही होगा, इन दोनों में से एक दिया होगा बिल्कुल सही होगा। अगर कहीं पे भी डबल दे दिए तो वो वाला ऑप्शन मेरा बिल्कुल गलत हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद में समझ जाता हूँ मैं क्या ऑप्शन को थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ, अब आप लोग इसको समझ पाएंगे। देखिए सर दो और चार एक दूसरे के अपोजिट हैं, दो और चार एक दूसरे के यहाँ पे अपोजिट हैं, लेकिन एक साथ में दे दिए। ये वाली फॉर्म तो सर कभी बन ही नहीं सकती, पासे में कभी नहीं बन सकती, सातों जन्म बिगड़े ये वाली फॉर्म कभी नहीं बन सकती यार, समझे? ये वाली फॉर्म आप लोगों की कभी बन ही नहीं सकती। क्यों सर? एक दूसरे के अपोजिट हैं दोनों की दोनों, समझ रहे हो? ठीक है। अब उसके बाद में देखते हैं सर, अगर हाँ इसमें दो नहीं होता, दो की जगह और कोई डिजिट होता, आप लोगों की फॉर्म हंड्रेड टेन परसेंट आप लोग बना सकते थे, ठीक है। लेकिन सर जो अपोजिट नंबर दे रखा है उसको तो हम कुछ कर भी नहीं सकते। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। छह और तीन, छह और तीन एक दूसरे के अपोजिट हैं सर, ये दोनों भी साथ में नहीं आ सकते। मैंने क्या बोला, एक यहाँ से उठा लो, एक यहाँ से उठा लो, एक यहाँ से उठा लो, आप डाइस बना दो, कोई आपका पूरे जीवन में ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर वर्ल्ड में आपका डाइस का ऑप्शन को कोई गलत कर ही नहीं सकता सर। एक से ज्यादा ऑप्शन होते हैं लेकिन आपका ऑप्शन गलत नहीं हो सकता, समझ रहे हैं। तो उसके बाद में फिर देखिए एक, अब उसके बाद में क्या, एक और पांच, सर एक और पांच भी एक साथ नहीं देख सकते, पहला गलत, दूसरा गलत, चौथा गलत, तीसरा is the correct answer. तीसरे मैंने क्या बताया था, इसमें से एक ले लो, इसमें से एक ले लो, इसमें से एक ले लो, वो option is the correct answer. आप लोगों को चारों को चेक करने की जरूरत ही नहीं है, आप लोग चारों को चेक करोगे इतने में आप आंसर निकालोगे, एक इसमें से उठाओ, एक इसमें उठाओ, इसमें से, तीनों में से देख लो कौन कौन सा, एक फर्स्ट इसमें से उठा लिया सर उसने, चार सर चार इसमें से उठा लिया नीचे वाले इसमें से, छह छह ऊपर वाले में से उठा लिया, correct answer of this C, C is the correct answer for this question. समझ पा रहे हैं आप लोग? बहुत इजीली वे में, आसान वे में उसने सिंपल लैंग्वेज में क्या कहा है कि आप लोगों को एक एक उठाना है, दोनों जिसमें आ गया वो ऑप्शन गलत हो जाएगा, ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। सिंपल भाषा में एकांतर का मतलब क्या होता है, एक का डिफरेंट, एकांतर का एक दूसरे का अपोजिट हो जाएंगे, छह का अपोजिट छह, तीन कैसे होगा सर, समझ नहीं आ रहा। एकांतर बेटा एकांतर, एकांतर का मतलब जो बीच वाला उसको छोड़ दो, अगले पे डायरेक्ट कूद जाओ। और इसके बाद में ये हो गया सर दो का अपोजिट हो गया चार, दो का अपोजिट हो गया चार, छह का अपोजिट हो गया तीन, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक समझ आ रहा है अच्छे से? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये देखो बेटा ये वाला क्वेश्चन आ गया, ठीक है ना मेरे भाई मेरे बंधु, मैंने अभी आप लोगों को क्या समझाया था कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है सर निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न में दी गई आकृति को मोड़कर बनाई जा सकती है, ठीक है ना, समझ गए आप क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब उसके बाद में चलते हैं ऑप्शन की तरफ। ऑप्शन क्या कह रहे हैं, मैंने क्या बोला था बेटा, चाहे ऐसे आ जाए भाई मेरे, बंधु मेरे, दोस्त मेरे, यार मेरे, चाहे ऐसे आ जाए, चाहे ऐसे आ जाए, आपको उस चीज़ से कोई मतलब नहीं है। आपको अल्टरनेटिव विपरीत फलक निकालनी है, उल्टी फलक निकालनी है कि पासे की एक फलक अगर दिख रही है, यहाँ पे छः दिख रही है, छः के विपरीत वाली मुझे दिख नहीं रही है तो इसका मतलब कैसे निकालूँगा मैं सर? छः का विपरीत होगा वो चार होगा। Do you understand what I am saying my dear? आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? छः का विपरीत चार होगा, अल्टरनेटिव को मैंने छोड़ दिया, तीन का विपरीत क्या होगा? पाँच, मैंने चार को छोड़ दिया। आप लोग समझ पा रहे हैं अच्छे से। अब उसके बाद में देखिए एक का विपरीत क्या हो जाएगा? एक का विपरीत सर डायरेक्ट दो हो जाएगा। जब दो का मुझे पता चल गया, तीसरे वाले का तो मैं नॉर्मल वे में निकाल ही सकता हूँ। जब मेरे को दो चीज़ का पता चल गया तो तीसरा वाला तो इजीली मैं बता सकता हूँ। मैंने क्या बोला था, एक परिवार में तीन दंपत्ति रहते हैं, छह लोग रहते हैं, दो का रिलेशन मैंने बता दिया, तीसरे का आप अपने आप बता दोगे कि सर ये भी हस्बैंड वाइफ होंगे, क्योंकि आपने पहली कंडीशन बता दी थी हमको। क्या किस दंपत्ति हैं, दंपत्ति का मतलब पति पत्नी होता है। एक बार फिर समझ लो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः डिजिट आप लोगों के लिए दे रखे हैं बेटा। अब उसके बाद में देखिएगा, छः का अपोजिट चार है सर, छः का अपोजिट चार है, ये दोनों काट दिए। तीन का अपोजिट पाँच है, तीन का अपोजिट पाँच है। क्या एक बात बताइए, दो डिजिट बच गए, ये दूसरे के अपोजिट नहीं होंगे? हाँ सर बिल्कुल अपोजिट होंगे। वही चीज़ तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अब उसके बाद में दूसरे स्टेप आते हैं, दूसरा स्टेप क्या चेक करना है। देखिए सर, पहला किसका अपोजिट क्या है मेरे को लिखना है, लिखने के बाद में तब मैं डिनोट करूँगा, आप लोगों को समझा पाऊँगा कि क्या चीज़ है। आप लोगों को भी बेटा स्टार्टिंग में डिनोट करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, फिर उसके बाद में आप डायरेक्ट क्वेश्चन को उड़ा दोगे। सी सेट का क्वेश्चन होगा ढाई नंबर का, ओपन डाइस से आएगा डेफिनेटली, आप लोग उड़ा दोगे। One common trick, two common trick, वो सारी चीज़ आप लोगों को बाद में समझाऊंगा कल, कल वाली क्लास में। अब देखिए क्या बोल रहा है सर, ये वाला बोल रहा है कि छः का अपोजिट चार है। सर मैंने छः का अपोजिट चार लिख लिया, एग्जामिनर की बात मान ली, छः का अपोजिट चार मैंने लिख लिया। तीन का अपोजिट पाँच है, तीन का अपोजिट पाँच मैंने लिख लिया सर। अब उसके बाद में एक का अपोजिट दो है, मैंने क्या बोला था सर, अगर उत्तर बनेगा तो एक इसका पार्ट लेगा, एक इसका पार्ट लेगा, एक इसका पार्ट लेगा, वही उत्तर सही होगा, अदरवाइज कोई उत्तर सही नहीं होगा। ठीक है, आप लोग समझ पा रहे हैं। छः चार में से एक ले लो, छः चार में से एक ले लिया, ठीक है सर। तीन पाँच में से एक ले लो, तीन पाँच में से एक भी नहीं है, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा गलत। एक दो में से एक ले लो, ये वाला हो गया गलत, एक दो में से एक दो ले लिया। तीन पाँच में से एक ले लो, तीन पाँच में से एक ले लिया, ठीक है सर। तीन पाँच में से दो ले लिए, तीन पाँच दोनों ले लिए, ये वाला ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। मैं क्या कह रहा हूँ, मेरा कहने का, मेरा समझाने का मोटिव यही है कि ये दो वाली आपस में उल्टी पड़ते हैं, एक दूसरे के विपरीत पड़ते हैं, ये ना तो ये कभी भी एक साथ दिख सकती हैं, ना ही कभी एक साथ छुप सकती हैं। अगर एक साथ दिख गई तो वो ऑप्शन गलत हो गया, एक साथ छुप गई तो वो ऑप्शन गलत हो गया, जो बचा वो आपका आंसर है। अब देखिए समझते हैं क्या बोल रहा है, देखिएगा। अब उसके बाद में क्या है, पहले वाला गलत क्यों हुआ, छः और चार एक साथ दे दी गई, छः और चार एक साथ दे दी गई। दूसरा वाला गलत कैसे हुआ, तीन और पाँच एक साथ दे दी, तीन और पाँच एक साथ दे दी। तीसरा वाला गलत कैसे हो जाएगा, तीसरा वाला गलत नहीं होगा, चौथा वाला गलत हो जाएगा। देखिए एक और दो एक साथ दे दी गई, चौथा वाला गलत, तीसरा वाला इज करेक्ट आंसर. कैसे करेक्ट आंसर हुआ सर, एक तीन चार, एक यहाँ से उठाया, तीन यहाँ से उठाया, चार यहाँ से उठाया, तीनों में से एक एक उठाया, आंसर इज़ द करेक्ट आ गया। मैं आप लोगों को इतनी देर से वही चीज़ समझा रहा हूँ कि दो विपरीत सतह ना तो कभी एक साथ दिख सकती हैं, ना ही कभी एक साथ छुप सकती हैं। विपरीत क्या होती है? विपरीत सर ये होती है छः का अपोजिट चार, छः का अपोजिट चार, तीन का अपोजिट पाँच, ये आपकी विपरीत सतह हो गई। इनमें एकांतर का अंतर होता है, अल्टरनेटिव बोलते हैं उनको। चलिएगा, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या बोलता है नेक्स्ट क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है सर, इसके बाद क्वेश्चन नहीं है, चलिए कोई दिक्कत नहीं, इसको अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे आप लोगों के लिए ताकि आप लोग खुश हो जाएं कि हाँ gopal sir ने कुछ आज पढ़ाया। चलिएगा जी, क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन? ये क्वेश्चन बोल रहा है सर आप लोगों के लिए, अरे हाँ ये नई फिगर आई है ना, मैंने क्या बोला था आप लोगों के लिए, आपको अल्टरनेटिव से मतलब है, एकांतर से मतलब है, फिगर कैसी भी हो उड़ा दोगे आप, डायरेक्ट उड़ा दोगे हंड्रेड परसेंट। इसका अपोजिट ये हो जाएगा, इसका अपोजिट ये हो जाएगा, अल्टरनेटिव सतह। अब जो बचा हुआ है वो उसका अपोजिट हो जाएगा, ये इसका अपोजिट हो जाएगा। लिख लो जो अपोजिट आए हुए। सर पहले में क्या था, ये डॉट का निशान था, डॉट के अपोजिट क्या था, एम्प्टी था, खाली था सर, ठीक है मैंने लिख लिया। अब उसके बाद में दूसरा वाला क्या बोल रहे हैं, दूसरा वाला भी सर प्लस का निशान है, प्लस के निशान के नीचे क्या है सर, ये भी खाली है। अब उसके बाद में देखते हैं सर तीसरा वाला खाली के अपोजिट खाली है, नहीं तीसरे वाला, तीसरा वाला ये दूसरा, ये इसका अपोजिट हो गया, ये ले लिया मैंने, प्लस का अपोजिट हो जाएगा खाली, ठीक है सर ये भी ले लिया मैंने। अब उसके बाद में ओ का अपोजिट, ठीक है जी, ओ का अपोजिट फिर से खाली, ठीक है सर, इसमें तीन खाली हैं, तीन भरे हुए हैं, ठीक है, समझ रहे हैं आप लोग। डॉट का अपोजिट ये हो जाएगा, इसका अपोजिट ये हो जाएगा, प्लस का अपोजिट हो जाएगा वो वाला लास्ट, प्लस का अपोजिट हो जाएगा ये वाला। एक बार दोबारा से ड्रॉ करते हैं, दोबारा से समझाते हैं, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो, अच्छे से चीज़ें समझ आएँ। अब उसके बाद में देखिए सर डॉट का अपोजिट ये वाला होगा, ठीक है, ओ का अपोजिट ये वाला होगा, ओ का अपोजिट हो गया खाली, डॉट का अपोजिट हो गया फिर खाली। अब प्लस का जो <laughs> अपोजिट होगा, ठीक है जी, प्लस का जो अपोजिट होगा वो कौन सा वाला होगा, ये यूज हो गई, ये यूज हो गई, प्लस का अपोजिट होगा सर ये वाला खाली, प्लस का अपोजिट खाली, ये वाली सतह है, इसमें से अब सर आंसर कैसे बनेगा, आंसर एलिमिनेट कैसे होगा, ऑप्शन एलिमिनेट कैसे होगा। इसमें से मैंने क्या बोला था कि सर यहाँ पे छः दिख रहा है, वन नहीं दिखेगा, चार दिख रहा है, तीन नहीं दिखेगा, पाँच दिख रहा है, तो एक दूसरे की जो विपरीत फलकें होती है ना, जो पासे में पीछे मुड़ जाती हैं, वो एक साथ नहीं दिख सकती, तीन ही फलके आप लोगों को एक साथ दिखेंगे, ठीक है ना। अब देखिएगा क्या, अब देखिए तीन कैसे दिख रही हैं, तीन ऐसे दिख रही हैं सर आप लोगों के लिए, ये वाली, ये वाली फलक जिसमें एक साथ दी गई हो वो वाला ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, गलत हो जाएगा। देखिएगा डॉट और एम्प्टी, डॉट और एम्प्टी बिल्कुल है, बिल्कुल है, लेकिन ये गलत नहीं हो पाएगा। क्यों? अगर उसने डॉट इसका ले लिया हो, एम्प्टी इसका ले लिया हो, तो आप लोग क्या करोगे, आप तो कहीं के नहीं रहोगे, समझ रहे हो? हाँ जी। अब उसके बाद में देखते हैं क्या, अगर इनमें से एक इसका, एक इसका, एक इसका, तीनों का लिया गया तो आपका ऑप्शन is करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिएगा अब समझते हैं क्या गलती कहाँ होती है। अब उसके बाद में देखिएगा सर कि प्लस, इसका ले लिया, डॉट इसका ले लिया, ठीक है जी। अब उसके बारे में डॉट इसका भी ले लिया। ये चीज़ आप लोगों को समझ आ रही है। प्लस ले लिया, डॉट ले लिया, डॉट ले लिया। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? एक बार क्वेश्चन को दोहरा देते हैं। इसका अपोजिट ये हो जाएगा, इसका अपोजिट ये हो जाएगा, ठीक है, डॉट डॉट, और प्लस का अपोजिट हो जाएगा डॉट। तो इसका मतलब इसमें ऑप्शन एक से ज़्यादा आंसर निकलेंगे आप लोगों के लिए, ठीक है ना। एक से ज़्यादा आंसर निकलेंगे, आप लोग इसको ऑप्शन एलिमिनेट ट्रिक से एलिमिनेट नहीं कर सकते। देखिएगा क्या बोल रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन बोल रहा है आप लोगों के लिए कि ये वाला सर देखिएगा, ए ए वाले में प्लस दे रखा है, ठीक है सर, ये दे रखा है, ये दे रखा है, ऑप्शन ए, ठीक है जी। बी में क्या दे रखा है, बी में डॉट और एम्प्टी, यानी कि तीन खाली हैं, तीन भरे हुए हैं, एम्प्टी प्लस डॉट ज़ीरो, ठीक है ना। अब उसके बाद में ये वाला, ये वाला, ये वाला क्वेश्चन आप लोगों के लिए एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हो जाएँगे इसमें। क्यों? क्योंकि इसमें तीन खाली हैं, एक खाली, दो खाली, तीन खाली। इसके जो ऑप्शन है वो ऑप्शन लिखे नहीं गए हैं, ठीक है ना। ऑप्शन इसमें किस तरह से आएँगे, देखिए ऑप्शन इस तरह से आएँगे। ऑप्शन ए आ जाएगा sir A plus B, option B आ जाएगा B plus C, option C आ जाएगा A plus B plus C is the correct, option D आ जाएगा A plus D is the correct answer. इस तरह से आप इसके ऑप्शन होंगे, ठीक है ना, समझ पा रहे हैं। इस तरह से आपके ऑप्शन होंगे। सिर्फ आप लोगों को इस चीज़ को इस तरह से डिनोट करना है कि डॉट के साथ में एम्प्टी नहीं आएगा, प्लस के साथ में एम्प्टी नहीं आएगा, ओ के साथ में एम्प्टी नहीं आएगा, ठीक है, खाली खाली नहीं आएगा। अब उसके बाद में आप लोगों के लिए चलिए आज के लिए इतना ही था। थोड़ा इसको पूरा क्वेश्चन करूंगा मैं पहले से, जिसका जो ऑप्शन दे रखे और ऑप्शन एलिमिनेट ट्रिक से ही होगा। मैंने क्या बोला था आपको डाइस के लिए, डाइस के लिए आप लोगों के लिए मैंने यही चीज़ समझाई थी कि सर एक से ज़्यादा ऑप्शन होंगे हर एक क्वेश्चन के, डिपेंड करेगा कि उसके ऑप्शन किस तरह से मॉडिफाई किए गए हैं। इसका ऑप्शन अभी पूरा नहीं दिया गया है। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच. अब इसके बाद में सौरभ सर की क्लास होगी और सौरभ सर की क्लास होने के बाद में आप लोग एक्चुअली थोड़ा सा टेक्निकल इश्यू हो गया था तो सौरभ सर की क्लास हो नहीं पा रही थी, तो उस वजह से देखिएगा। अब उसके बाद में डाइस का पार्ट टू आएगा, उसमें आप लोगों के लिए सिंपल भाषा में सबसे पहले साधारण पासा, फिर उसके बाद में मानस पासा, फिर उसके बाद में one common trick, two common trick, वो सारी चीज़ों को डिफाइन किया जाएगा, अच्छे से समझाया जाएगा और प्लस में आपको बेसिक से भी बताया जाएगा। जिस तरह से इसमें अल्टरनेटिव का मतलब समझाया था उसी तरह में सारी चीज़ों को समझाएगा। Thank you so much, have a nice day. आप लोगों के लिए आज के लिए इतना ही था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बाबा, टेक केयर, गुड नाइट।